Hello guys, welcome to MotorOctane. मेरा नाम है विराट और मैं आपके लिए आज लेकर आ रहा हूँ videos of all the new variants from Tata Motors for their SUVs Harrier, Safari and Nexon, इनके जेट एडिशंस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी गाड़ियाँ यहाँ पे खड़ी है। हम चालू करने वाले हैं आपको बताना in detail with the Harrier, जिस पे आए हैं काफ़ी सारे changes. So let's start with this car, but उसके पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप न्यू हैं, यहाँ पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब। एंड अगर आप कंफ्यूज्ड हैं कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए, आप मुझसे, रचित से और हमारी टीम ऑफ एक्सपर्ट्स के साथ जुड़ सकते हैं जानने के लिए कि आपको कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। You have to just fill the form on motoroctane dot com slash car hyphen consultancy and get in touch with us. अब चालू करते हैं देखना the Harrier jet edition. अब ये जो गाड़ी है आती है आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक वेरिएंट में, साथ में आपको मिलता है इसमें एक्सजेड प्लस और एक्सजेड ए प्लस ट्रिम्स में ये, uh, ये वेरिएंट। एंड अगर आप देखेंगे सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस करेंगे इज़ द कलर. अभी आप देखेंगे ये जो कलर है is the earthy bronze colour. Basically ये जो डुअल टोन वेरिएंट इसको बोलते हैं is called a starlight dual tone variant. अगर आप ऊपर देखेंगे तो एक सिल्वरिश वाइटिश आपको मिलता है रूफ, एंड आपके जो ए एंड सी पिलर्स है उस पर भी ये कलर आता है। बाद में मैं आपको और डिटेल में दिखाऊंगा, बट अगर हम फ्रंट पे ही रहे यहाँ पर तो let's start from here as well. सबसे पहले आप नोटिस करेंगे कि यहाँ पर जो ग्रिल है आपके पास विद दिस कलर, आपको एक ब्लैक कलर की पियानो ब्लैक फिनिश ग्रिल मिल जाती है। साइड में जैसे अगर हम आएंगे यहाँ पर आप नोटिस करेंगे there is no change here as well. आपकी जो हेडलाइट क्लस्टर है वो यहाँ पर सेम ही रहता है, उसके अराउंड जो ब्लैक कलर ऑप्शंस आपको मिलता है वो आपको यही है। यहाँ पर नीचे अगर हम जाएंगे तो आप देखेंगे जो नीचे बम्पर पे आपको ब्लैक कलर की क्लैडिंग मिल जाती है, finished with a satin finish on the lower lip of the bumper. आप नोटिस करेंगे ये आपको यहाँ पर मिल जाता है। ओवरऑल जो फ्रंट फेशिया है इस गाड़ी का वो काफ़ी अच्छा है and there are no problems here at all. Side में जैसे ही आते हैं हम यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस करेंगे is how the dual tone Harrier looks. अभी आपके पास डुअल टोन हैरियर के ऑप्शंस तो रहे हैं, जैसे कि रेड के साथ ब्लैक रूफ आपको मिलता है, बट जो कलिप्सो रेड है, बट यहाँ पर आप देखेंगे this dual tone has a different vibe all together, क्योंकि आप नोटिस करेंगे यहाँ पर आपके पास ऊपर जो है आपके पास ये एक silver kind of a finish आपको जैसे मैं बता रहा था। अब हम इसे क्लोजली देखेंगे कैसा दिखता है। ऑल्सो आप नोटिस करेंगे थोड़ा सा जो यहाँ पर आपको मिलता है ये क्रोम, ये कैसे जा रहा है साथ में with the overall dual tone finish. Side में अगर आप आएंगे यहाँ पर आप नोटिस करेंगे कि आपके पास जो मिरर्स हैं वो टोटली ब्लैक नहीं है, नाइदर वो टोटली बॉडी कलर है, they are looking a little bit different. Actually मुझे लग रहा है ये ब्लैक ही है because of the colour of the car. आपको यहाँ पे जो रिफ्लेक्शन आ रही है ऊपर से वाइट, नीचे से ये ब्रॉन्ज फिनिश, ये थोड़े से ज़्यादा प्रीमियम लग रहे हैं ये गाड़ी के कलर टोन्स के साथ। साइड में आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं जेट की बैजिंग मिल जाती है, हैश टैग जेट। उसके अलावा अगर आप नीचे देखेंगे यहाँ पर आपके पास आपके 17 इंच के जेट ब्लैक एलॉय व्हील्स आपको आ जाते हैं। फिर उसके बाद अगर हम पीछे की तरफ चलते जाएंगे, आप नोटिस करेंगे नीचे जो है आपको जो रॉकर आर्म है वहाँ पर आपके पास ब्लैक कलर की आपको क्लैडिंग मिल जाती है। अब हम जाएंगे ऊपर की तरफ। अभी ऊपर जैसे ही यहाँ पे आएंगे आप नोटिस करेंगे अगेन यहाँ पर आपके पास हैरियर की बैजिंग मिल जाती है ये क्रोम के अंदर, और ये लाइट्स और सबके साथ मैं अगेन आपको बोल रहा हूँ जो क्रोम फिनिश भी है, जैसे मैं आपको दरवाजे के मिरर के बारे में बात कर रहा था, this also has sort of a bronze look because maybe of the reflections here, या फिर जो कलर है यहाँ पर वो कैसा लग रहा है। ऑब्वियसली आपके पास आपका क्वार्टर ग्लास है, ग्लास एरिया अगर आप देख लेंगे पूरी गाड़ी पे वो कुछ ऐसा दिखता है। बीच में आपके पास यहाँ पर आपके मिल जाती है कम्प्लीटली पियानो ब्लैक फिनिश, बीच में आपको uh, यहाँ पर। और अगर आप डोर हैंडल्स देखेंगे they are in the body colour as well. Neither आपको यहाँ पे क्रोम स्ट्रिप मिलती है जैसे आपको ऑन the Tata safari के कुछ वेरिएंट्स पे आपको मिलता है, या फिर even they are not blacked out और something like on the dark edition. So ये रहे आपके डोर हैंडल्स। अब पीछे की तरफ चलते हैं। जैसे ही हम पीछे आएंगे यहाँ पर आप देखेंगे आपको जो हैरियर की बैजिंग है सबसे पहले क्लोज जाएंगे वो कंप्लीटली ब्लैक्ड आउट है यहाँ पर। उसके अलावा अगर हम जाएंगे ऑन the sides आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको जो टेल लाइट का डिज़ाइन है हैरियर का वो वैसा ही मिलता है। There are no changes here as well. आपके पास अगर आप देखेंगे ब्लैक इंसर्ट्स मिलना चालू हो जाते हैं and then it runs all across the car as well. बहुत लोग सोच रहे हैं कि यहाँ पर जो ब्लैक कलर की फिनिश आपको मिलती है एक्चुअली हैरियर पे, यहाँ पर रिप्लेस करके एटलीस्ट कोई टेल लाइट या स्लीकर डिज़ाइन मिल जाए which would maybe accentuate the car's look. ऊपर आपके पास जो विंडस्क्रीन है वो सेम है, वाइपर आपको मिलता है, स्पॉइलर आपको मिलता है। स्पॉइलर का कलर ऑब्वियसली अभी जो आता है सिल्वरिश वो यहाँ पे मिल जाता है। देन अगर हम नीचे की तरफ आएंगे यहाँ पर आप देखेंगे तो आपके पास आपका बम्पर है सैटिन फिनिश के साथ, डिफ्यूज़र की फिनिश आपको नीचे मिल जाती है स्किड प्लेट पे। It looks all same and at the same time थोड़ा सा enhanced with the jet variant. Camera आपको यहाँ पर आपका मिल जाता है, आप देख सकते हैं टाटा की बैजिंग आपको मिल जाती है। And let me just open the car.
जैसे ही मैं खोलता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बूट स्पेस है वो आपकी यहाँ पर सिमिलर ही मिलती है आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको थोड़ी और स्टोरेज स्पेस जो नीचे मिलती है गाड़ी के वो आपको यहाँ पे दिख जाती है। एंड यहाँ पर आपकी टूल किट और पंचर रिपेयर किट जो है वो यहाँ पर आपके पास दिख जाती है। अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। अब मैं आ गया हूँ into the second row of the car. अब सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, obviously I have got these headrests which are nice and मेरे पास यहाँ पर स्टिचिंग जो आपको मिल जाती है ट्राई एरो मोटिव की, वो आप देख सकते हैं ऑन दी सीट्स। सीट्स का जो कलर है वो वाइट कलर की सीट्स आपको मिलती हैं यहाँ पर इन दिस कार. आर्मरेस्ट आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिल जाता है कप होल्डर्स के साथ, ये देख लीजिए। अदर देन दैट अगर मैं स्पेस की बात करूँ या फीचर्स की बात करूँ, anything and everything else is the same. आपके पास जो एसी वेंट्स है यहाँ पर आपके पिलर पे ही अभी भी आपको मिलते हैं, no changes there at all. उसके अलावा अगर मैं बोलूँ लाइट्स के बारे में, ये देख लीजिए यहाँ पर आपको पीछे जो लाइट्स मिलती हैं वो ही यहाँ पर आपको मिलती हैं। एंड एक और चीज़, स्टोरेज ऑप्शंस भी जो आपको मिलते हैं इन द डोर्स, आप डोर पैड्स देख सकते हैं यहाँ पर आपको वो भी जो है सेम ही मिलते हैं। मैं एक चीज़ आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ कि अगर हम सेफ्टी की बात करें तो टाटा ने एनहांस किया है हैरियर का सेफ्टी एंड वो आते हैं ई एस पी फीचर्स के साथ। तो आपके पास आ जाता है driver doze off, after impact braking and panic brake alert. ये सारा जो है वो जो ई एस पी पैक आता है इस गाड़ी में उसके ऊपर ऐड किया है। तो पैनिक ब्रेकिंग जो होती है उसमें जो पीछे के लाइट्स है वो फ्लैश करना चालू करते हैं, जो आपके इंडिकेटर्स हैजर्ड्स होते हैं they come on under heavy braking and the lights go off, that creates a alert पीछे के लोगों को कि आप बहुत हैवी ब्रेकिंग कर रहे हो। So all the small small and obviously driver doze off, आपको अलर्ट आएगा अगर गाड़ी को लगेगा कि यू आर नॉट कॉन्सेंट्रेटिंग. तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो है ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं जो गाड़ी ने की हैं। ऑल्सो आपको सेकेंड रो पे यहाँ पर मिल जाता है अब एक normal USB port fast charger and एक C type fast charger. Also अगर आप नोटिस करेंगे जो आपका डोर है उस पर जो आपको फिनिश मिल जाती है कॉपर लाइक फिनिश, ये आपको मिलती है and it complements the overall exterior design colour of the car. आपके जो डोर हैंडल्स है वो आपको जो गन मेटल में मिलते हैं वो ही आपको यहाँ पे मिल रहे हैं and they look quite good. अब आगे की सीट पे चलते हैं। अब मैं आ गया हूँ गाड़ी के अंदर एंड काफ़ी हद तक यहाँ पर आपके पास जो इंटीरियर है इस गाड़ी का सिमिलर ही रहता है, but there are a lot of changes as well. तो आपके पास यहाँ पर आप देख सकते हैं फुल ब्रॉन्ज फिनिश आ जाती है यहाँ पर आपके पास in the Tata Harrier, and obviously आपके पास जो डोर हैंडल्स हैं वहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी आपको ये सेम ब्रॉन्ज फिनिश के साथ सैटिन ब्रॉन्ज बोलता है टाटा, वो आपको मिल जाती है यहाँ पे। देन उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर उस बटन्स जो रहते हैं गाड़ी के डैशबोर्ड पे या स्टीयरिंग व्हील पे या फिर साइड में एडजस्टमेंट के बटन्स, स्टार्ट स्टॉप का बटन, ये सब सेम ही है। The big changes up down here. अब इस गाड़ी को मिल जाते हैं चार डिस्क ब्रेक, तो साथ में टाटा ने दे दिया है वो फीचर जो आपको लेनी पड़ती थी सफारी जिसके लिए, auto hold and electronic parking brake. अब ऑटो होल्ड जो है with obviously the automatic version of this car is going to be a very great feature अगर आप सोच रहे हैं ये गाड़ी लेना और आपको ट्रैफिक में भी ये गाड़ी चलानी पड़ेगी, तो ये एक अच्छा फीचर आपको मिल जाता है। अगेन जैसे मैंने आपको सेकंड रो में बताया, इस गाड़ी को यहाँ पर अब मिल जाते हैं normal fast charger, USB and type C charger भी आपको फास्ट मिल जाता है। So type A and type C आपको फास्ट चार्जर्स दोनों फ्रंट एंड सेकंड रो में मिल जाते हैं। ऑब्वियसली आपको इस गाड़ी में वायरलेस चार्जिंग भी आगे मिलता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। एंड अदर देन दैट आपके पास जो मोड्स है, हिल डिसेंट कंट्रोल, आपके जो E S P off road modes, traction control, ये सब सेम ही रहता है। मैंने आपको सेफ्टी जो है उसके बारे में भी और बताया। दैट्स अबाउट इट. अगर मैं सीट्स की बात कर लूँ, मैं एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ कि जो सीट्स है उन्हें यहाँ पर हैशटैग जेट की जो बैजिंग है वो यहाँ पर मिल जाती है। एंड उसके अलावा अगर आप देखेंगे this is the XZ plus variant, rather XZ A plus variant, तो आपके पास यहाँ पे आपका panoramic sunroof with the blind, everything else also is given. अब ये जो है मेरे हिसाब से is a good comprehensive update with four disc brakes and the safety features and जो एक्स्ट्रा यहाँ वहाँ छोटी चीज़ें दी हैं जैसे कि C type chargers for the Harrier, it makes a lot of sense. twenty lakh ex showroom से 22 लाख एक्स शोरूम तक इसकी प्राइसिंग जो है वो रहती है for both the variants, manual और ऑटोमेटिक। आप मुझे कमेंट्स में बताइए if you are looking for the Harrier, क्या अभी आप ये वेरिएंट कंसिडर करेंगे? And I am very sure थोड़े टाइम में ये अभी वेरिएंट पे इंट्रोड्यूस किए गए हैं ये फीचर्स। मेरे को लगता है जो ऑटोमेटिक वेरिएंट्स दूसरे हैं ऑफ द Tata Harrier, उसमें सब में ये ऑटो होल्ड आ जाना चाहिए with the electronic parking brake. Same goes for even the Safari. I hope कि जो नीचे के लोअर वेरिएंट्स होते हैं ऑटोमेटिक के, वहाँ पर ऑटो होल्ड और इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक दे देना चाहिए एंड डेमोक्रेटाइज कर देना चाहिए ये टाइप के फीचर्स को। आप मुझे बताएं कमेंट्स में आपको ये गाड़ी कैसे लगी। We are showing the next two cars also आगे के वीडियोस में, शायद पहले भी गए होंगे वो वीडियोस, हमें पता नहीं, इस समय हम शूट कर रहे हैं, तो आप चेकआउट करते रहिए क्योंकि हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं detailed walk arounds for all these cars. Take care, drive safe, मिलेंगे फिर से। Now let's go ahead.